Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello everyone, जय हिंद जय भारत। दोस्तों हम आपके लिए लेके आए हैं fitter paper 2nd year का 20 दिसंबर का पेपर है, पूरा एनालाइज करेंगे। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में उसके बेल आइकन उसको भी प्रेस कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, जिससे कि हमसे लाइव में लोग ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ सकें। ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ने से पहले थोड़ा सा मैं आपको इस वीडियो में थोड़ा इंट्रोडक्शन देना चाहूँगा कि दोस्तों ITI के बाद हम टेक्निकल की भी तैयारी करवाएंगे आपको, जो डीआरडीओ है, टेक्निकल डीआरडीओ, मेट्रो, और बहुत ही अच्छी खुशखबरी ये है कि आपको रेलवे में लोको पायलट की वैकेंसी भी आने वाली है। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना, ठीक है। पहली बात। दूसरी बात, क्वेश्चन कहाँ से पूछे जा रहे हैं, वीडियो को स्किप मत करना, बात ध्यान से सुनना। क्वेश्चन कहाँ से पूछे जा रहे हैं, क्वेश्चन जो है दोस्तों वो निमी की पीडीएफ से ही पूछे जा रहे हैं। कहाँ से? निमी की पीडीएफ से। और आप लोगों से यही उम्मीद करूँगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टेक लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में ही है, किसकी? fitter की 2nd year की कोई क्वेश्चन की जो वीडियो है हमारे, वो लिंक डिस्क्रिप्शन में वहाँ पर लिखा हुआ है fitter 2nd year full class के नाम से, उस पर क्लिक करना लिंक पर, और वहाँ से आप सब क्लासें आ जाएंगी, उनको आप पार्ट बाय पार्ट देख सकते हैं, ठीक है। अब ज़्यादा से ज़्यादा लोग, फिर भी इतने लोग जुड़ गए, उतने उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अगली जो वीडियो आएगी, मैं एक थोड़ा सा और इस बात में, इसी वीडियो में थोड़ा इंट्रोडक्शन दे देना चाहूँगा कि मैंने आपको 2017 से लेके 2020 तक जो भी क्वेश्चन हुए हैं उसकी मैंने एक पीडीएफ बनाई है। अगर आप चाहते हो वीडियो तो बता देना, एक ही वीडियो में सारे क्वेश्चन करवा दूंगा। कम से कम मेरे पास ढाई तीन सौ क्वेश्चन है, वो सब करवा दूंगा, ठीक है। बस आप लोग सपोर्ट है, नेक्स्ट वीडियो आप लोग सपोर्ट से आएगी, देखते हैं कितने आप लोग हमें सपोर्ट करते हो, कमेंट करके जरूर बताना। चलिए क्वेश्चन करते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारा ये रहा, और क्वेश्चन के साथ में लाइव में ही आप लोग कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है। तो इससे पता लग जाएगा आपकी तैयारी कैसे चल रही है। बाहरी थ्रेड्स के दो पाइपों को जोड़ने के लिए पाइपलाइन में किस प्रकार की फिटिंग का उपयोग किया जाता है? रेड्यूसर, कपलिंग, कैप या फिर निबल। बताइए आप लोग इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा। तो राइट ऑप्शन जो हो जाएगा हमारा सही ऑप्शन वो हो जाएगा कौन सा, यानी कि कपलिंग। बी ऑप्शन वाले सही है। आगे आज की क्वेश्चन पूछा गया था आज की एग्जाम में, विभिन्न व्यास की पाइपलाइन को जोड़ने के लिए किस मानक फिटिंग का उपयोग किया जाता है? तो किसका किया जाता है, प्लग कैप्स या फिर रिड्यूसर या फिर कपलिंग। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा रिड्यूसर। क्या हो जाएगा? रिड्यूसर। सी ऑप्शन, ऑप्शन वाले बिल्कुल सही हैं। ये किसका हो जाएगा? सी ऑप्शन, ठीक है, इसका हो जाएगा सी ऑप्शन। आगे क्वेश्चन पूछा गया था, खाली स्थान को नियंत्रित करने के लिए किस वाल्व का उपयोग किया जाता है और इसे केवल खुला या बंद स्थिति में रखा जाता है। बताइए आप लोग इसका क्या हो जाएगा।
Gate valve, globe valve, needle valve या फिर नॉन रिटर्न बल्ब। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा गेट बल्ब, यानी कि इसका ए ऑप्शन हमारा एकदम सही ऑप्शन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? A option. आगे क्वेश्चन पूछा गया था, क्वेश्चन कह रहा था वाहन प्रोपे प्रोपेलर शाफ्ट पर किस प्रकार का कपलिंग का उपयोग किया जाता है? प्लेट, क्लैंप, स्लिप, यूनिवर्सल। तो कौन सा किया था बताइए आप लोग जल्दी से कमेंट करके। इसका जो हमारा राइट ऑप्शन हो जाएगा, सही ऑप्शन वो हो जाएगा कौन सा? अगर आपने यूनिवर्सल कपलिंग लगाया है तो ये हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ तक आपने क्वेश्चन देखे होंगे, क्वेश्चन का लेवल कैसा है, इजी क्वेश्चन है। अगर आपको टफ लग रहे हैं, टफ कैसे लगेंगे? जब आपने पढ़ा ही नहीं होगा निमी वीडियो, तो इसीलिए वो आपको टफ लग रहे होंगे। आगे हमारा क्वेश्चन पूछा गया था, पाइप के प्रवाह की दिशा को मोड़ने के लिए किस पाइप फिटिंग का उपयोग किया जाता है? यूनियन, प्लग, एल्बो, कपलिंग। बताइए आप लोग कमेंट करके। वो हो जाएगा हमारा सही ऑप्शन एल्बो। एल्बो वाले बिल्कुल सही है। क्या? एल्बो वाले एकदम सही है। आगे क्वेश्चन देखते हैं। आगे क्वेश्चन पूछा गया था, पाइप, पाइप डाई द्वारा काटे जाने वाले बाहरी पाइप थ्रेड्स की सीमा क्या होती है? एक बटा दो चार, एक बटा दो, एक बटा दो से लेके चार, या एक बटा चार से चार, या एक बटा आठ से दो, या एक बटा चार से छः। क्या हो जाएगा बताइए आप लोग। इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा यानी क्या, बी ऑप्शन, एक बटा चार से चार। आगे देखेंगे क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन पूछा गया था कि सिनेट्स ट्यूबलर सतह पर किस प्रकार के रेंच का उपयोग किया जाता है? Strap, foot point, chain pipe, steel सन। तो कौन से करेंगे बताइए आप लोग कमेंट करके। इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हमारा पूछा गया था स्ट्रेप रेंच, यानी कि दोस्तों इसका ए ऑप्शन हमारा सही ऑप्शन ए ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा? A option. चलिए आगे क्वेश्चन देखेंगे। आगे हम क्वेश्चन देखेंगे। आगे क्वेश्चन कह रहा है किस प्रकार का पॉइंट जो पाइप जॉइंट है 90 डिग्री पर ब्रांच बनाता है। तो किस डिग्री पर मतलब कौन सा बनाता है, किस प्रकार का पाइप? तो राइट ऑप्शन हो जाएगा coupling, T broach, S T reducer या फिर कॉन्स्ट्रिक्टिव रिड्यूसर। तो सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा इसका बताइए आप लोग। वो हो जाएगा टी ब्रांच। अगर आप लोगों ने बी ऑप्शन इसका लगाया है, बी ऑप्शन वाले एकदम सही है। कौन से? बी ऑप्शन वाले। आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा इस वीडियो को शेयर कर देना, ठीक है। आप लोगों की डिमांड पे ही है और आप लोगों के सपोर्ट से ही ये चल रहा है, तो शेयर ज़रूर करना, ठीक है। और अच्छी लगे तो लाइक भी। आगे क्वेश्चन देखेंगे। आगे हमारा क्वेश्चन पूछा गया था आज के एग्जाम में, आंतरिक चूड़ियाँ वाले पाइप लाइन को बंद करने के लिए किस मानक पाइप फिटिंग का उपयोग किया जाता है? तो किसका किया था? Plug, cap, reducer, coupling.
तो राइट ऑप्शन हो जाएगा प्लग का प्रयोग करते हैं। किसका? प्लग, यानी कि ए ऑप्शन इसका हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखेंगे, आगे हमारा क्वेश्चन पूछा गया था, सॉफ्ट सतह से प्रतियोगिता के, के लिए किस प्रकार की में अग्रभाग वक्रता है? मतलब अग्रभाग शंख, फ्लैट, सर्कुलर या होलो। बताइए आप लोग कमेंट करके इसका क्या हो जाएगा। तो जो भी साथी हमारे हेलो सैडल की लगा रहे हैं तो वो एकदम सही ऑप्शन लगा रहे हैं, यानी कि डी ऑप्शन वाले सही हैं। आगे देखेंगे, आगे हमारा क्वेश्चन पूछा गया था, आंतरिक धागे की सटीकता की जांच करने के लिए किस गेज का उपयोग किया जाता है? ये आज के एग्जाम में पूछा गया था। रिंग, स्नैप, थ्रेड रिंग या फिर सेंटर गेज। तो जो भी साथी ऐसे हमारे सी ऑप्शन लगा रहे हैं, सी ऑप्शन वाले, वो एकदम सही है, थ्रेड रिंग गेज वाले। आगे हमारे क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन हमारा अगला है, महीन अपघर्षक कणों का उपयोग किस ऑपरेशन में किया जाता है? फॉइलिंग, लैंपिंग, स्क्रैपिंग या पोली पॉलिशिंग। बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा लैपिंग, यानी कि बी ऑप्शन वाले सही है। ठीक है, अब मैं आपको और आगे दिखा रहा हूँ क्वेश्चन। क्वेश्चन हमारा एक पूछा गया था, वायु चलित के अनुप्रयोगों के नीचे कौन सा प्रवर्तन है? ड्रैग, पुश, क्लोज, ओपन। तो सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा इसका? लगाइए आप लोग जल्दी से। वो हो जाएगा कौन सा? पुश। ठीक है, आगे देखते हैं। कम से कम मेरे पास चार लोगों ने क्वेश्चन भेजे थे, चार पाँच पाँच पाँच, ये वही क्वेश्चन है। कम एफर्ट के साथ लोड को मूव करने के लिए किस शब्द का उपयोग किया जाता है? न्यूमेटिक, न्यूमेटिक, हाइड्रोलिक, दबा, दबाव, वायु का प्रवाह। तो कौन सा हमारा सही हो जाएगा बताइए आप लोग। वो हो जाएगा न्यूमेटिक। ये जो भी लगा रहे हैं वो एकदम सही ऑप्शन लगा रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था एग्जाम में, आज के एग्जाम में यही, इलेक्ट्रो न्यूमेने इलेक्ट्रो न्यूमेटिक्स का ऑपरेटिंग वोल्टेज क्या है? वोल्टेज कितना है ये हमें बताना। दस से दस वोल्टेज से एक सौ चालीस वोल्टेज, बारह से एक सौ दो सौ बीस वोल्टेज, या पंद्रह से दो सौ वोल्टेज, या दो सौ से लेके दो सौ चालीस। तो सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा वो हमें बताइए। किसका पूछा है? इलेक्ट्रो न्यूमेटिक्स का पूछा। यह थोड़ा गौर करना इस बात पर। तो क्वेश्चन जो हमारा हो जाएगा सही इसका वो हो जाएगा बी ऑप्शन। जो भी साथी बी ऑप्शन लगा रहे हैं वो एकदम सही ऑप्शन लगा रहे हैं। आगे देखेंगे, आगे हमारा क्वेश्चन पूछा गया था, क्वेश्चन है कौन सा गेज हाइड्रोलिक सिस्टम में द्रव दबाव की मात्रा को इंगित कर सकता है? वैक्यूम गेज, वो vacuum gauge, pressure gauge, fluid gauge या न्यूमेटिक गेज। तो बताइए सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा इसका, बताइए आप लोग। अगर आपने निमी अच्छे से पढ़ी होगी, इन क्वेश्चन को आसानी से कर गए होगे, ये मुझे विश्वास है। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा बी ऑप्शन, यानी कि दोस्तों इसका हो जाएगा प्रेशर गेज। क्या हो जाएगा एक बार, प्रेशर गेज, ठीक है, बी ऑप्शन लगा लेना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन हमारा, पिस्टन टाइप मोटर की वॉल्यूमेट्रिकल दक्षता क्या है? 0.8, 0.75, 0.98, 0.95। बताइए सही ऑप्शन क्या होगा। तो जो भी साथी ऐसे हमारे इसमें क्या लगा रहे हैं, डी ऑप्शन। डी ऑप्शन वाले सभी साथी सही हैं, 0.95 कितना, डी ऑप्शन। तो साथियों मैंने आपको इस वीडियो में कितने क्वेश्चन करवाए, ज़्यादा से ज़्यादा जो भी हमें मिले, जो भी हमें चार भाइयों ने हमें हमारे पास क्वेश्चन भेजे, वो मैंने आपको इस वीडियो में करवा दिए, ठीक है। अब हम बात करेंगे क्या, अगर आपने अभी तक, फिर भी मैं एक बार थोड़ा आखिरी में कहना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक तैयारी अच्छे से नहीं की है तो फिर जाइए निमी को फॉलो करिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, fitter second year full class के नाम से है, लिंक, लिंक डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है, उस पर क्लिक करना और सारी वीडियो आ जाएंगी, उनको रिवीजन कर लो, ठीक है। और इस वीडियो को शेयर कर देना। हमारे पास ढाई सौ क्वेश्चन है प्रीवियस, जो कि हर एग्जाम में पूछे हुए, काफ़ी मेहनत से मैंने उनको टाइपिंग करवाया है और पीडीएफ फॉर्मेट में बनवाया है। तो अगर वो वीडियो चाहते हैं तो आप लोग हमें कमेंट करके बता देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में बेल आइकन दबा लेना, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।